नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों का यहाँ डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम बात करेंगे उन प्रश्नों को हम देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि amphibiya kya batata hai. ठीक है, एम्फीबिया हमें बताना है कि एम्फीबिया से हमें क्या पता चलता है। ऑप्शन ए, बहुत तेजी से चलने वाली नावों को। ऑप्शन बी, केवल जल में ही रह सकने वाले पशुओं को। ऑप्शन सी, केवल स्थल पर ही रह सकने वाले पशुओं को। और ऑप्शन डी, जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जो एम्फीबिया है वह जल एवं स्थल दोनों पर ही रह सकने वाले पशुओं को बताता है। आगे बढ़ेंगे कि एम्फीबिया, एम्फीबिया को हम किस नाम से और जानते हैं? तो एम्फीबिया को हम जानते हैं उभयचर के नाम से। ठीक है, तो उभयचर वर्ग में ऐसे जंतु आते हैं जिनका जो शरीर है वह जलीय और स्थलीय दोनों प्रकार के जीवन के लिए उपयोजित हो जाता है। यानी उभयचर वो वर्ग के प्राणी हैं जो कि जल में भी रह लेते हैं और स्थल में भी रह लेते हैं। ये जंतु असमतापी होते हैं जिनके शरीर का तापमान वातावरण के तापमान के अनुसार घटता बढ़ता रहता है, जैसे कि मेढक, टोडा इत्यादि। ठीक है, तो ये हम इस प्रश्न के बारे में कुछ और जानकारी थी। अब आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा गुण मनुष्य को अन्य सभी वानरों के गुण से पृथक करता है। ठीक है, हमें बताना है कि ऐसा कौन सा गुण है जो कि मनुष्य को और दूसरे वानरों से हम पृथक हो जाते हैं। ऑप्शन ए, जानने की इच्छा प्रकट करना। ऑप्शन बी, घ्राण शक्ति का अल्प विकसित होना। ऑप्शन सी, विपरीत अंगूठे। और ऑप्शन डी, थोड़ी का बाहर निकलना। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, यानी जानने की इच्छा प्रकट करना। इसी से मनुष्य जो है वह बानर के गुणों से अलग हो जाता है। ठीक है, तो बुद्धि में जो है वह मानव सर्वोच्च जंतु है। सिर्फ इसी जंतु में गूढ़ चिंतन, जानने की इच्छा प्रकट करना, तर्कसंगत तथा अक्षरबद्ध वाणी तथा भौतिक मुद्राओं द्वारा भावनाओं की अभिव्यक्ति इत्यादि की क्षमताएं होती हैं। ठीक है, तो जो मानव है यह चिंतन कर सकता है, जानने की इच्छा प्रकट कर सकता है, तर्क संगति कर सकता है, अक्षरबद्ध वाणी बोल सकता है और भौतिक मुद्राओं द्वारा भावनाओं को अभिव्यक्त कर सकता है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है। हमें बताना है कि कपि की श्रेणी में कौन नहीं आता है। Option A gibbon, option B gorilla, option C langur और ऑप्शन डी ओरंग उटान। तो इसका जो सही आंसर है वह है लंगूर, यानी जो लंगूर है वह कपि की श्रेणी में नहीं आता है, जबकि गिबन, गोरिल्ला और ओरंग उटान ये तीनों कपि की श्रेणी में आते हैं। आगे बढ़ेंगे कि जो कपि है कपि प्राणी जगत में होमिनोइडेया महापरिवार की सदस्य जानवर जातियों को कपि कहा जाता है। इनकी मुख्य दो शाखाएं होती हैं, जैसे कि एक होती है महाकपि, यह बड़े आकार के मानवनुमा कपि होते हैं, जैसे कि चिंपैंजी, गोरिल्ला, मनुष्य और ओरंग उटान। दूसरा होता है हीन कपि, यह छोटे आकार के कपि होते हैं, जैसे कि गिबन। ठीक है, और जो लंगूर है, लंगूर को कपि वर्ग में शामिल नहीं जबकि बानर वर्ग में शामिल किया जाता है। ठीक है, तो लंगूर क्या है, यह बानर वर्ग में होता है। बाकी चिंपैंजी, गोरिल्ला, मनुष्य, ओरंगुटान और गिबन, ये सब के सब क्या हैं, कपि प्राणी जगत में शामिल हैं। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किस जंतु में खुर नहीं पाए जाते। ठीक है, खुर पांव के नीचे जो कठोर कठोर रहते हैं उनको हम बोलते हैं खुर। ऑप्शन ए हिरण, ऑप्शन बी गीदड़, ऑप्शन सी जेबरा और ऑप्शन डी घोड़ा। तो इसका जो सही आंसर है वह है गीदड़, यानी गीदड़ में खुर नहीं पाए जाते हैं, जबकि हिरण में खुर पाए जाते हैं, जेब्रा में खुर, खुर पाए जाते हैं और घोड़ा में भी खुर पाए जाते हैं। ठीक है, तो गीदड़ को छोड़कर शेष खुर वाले पशु हैं, ये तो हमने देख लिया। गीदड़ है क्या है, कुत्ते के परिवार की एक प्रजाति है। ठीक है, और गीदड़ का वैज्ञानिक नाम है कैनिस आरियस, और गीदड़ के पैर नाखून युक्त गद्दीदार होते हैं। ठीक है, इसके पैर कैसे होते हैं, गद्दीदार होते हैं, इसमें खुर नहीं होते। आगे बढ़ेंगे कि octopas क्या है। ठीक है, हमें बताना है octopas क्या है। ऑप्शन ए एक संधिपाद है, ऑप्शन बी शूलचर्मी है, ऑप्शन सी एक हेमिकार्डा है और ऑप्शन डी एक मृदुकवची यानी मोलस्का है। तो इसका जो सही आंसर है जो octopas है वो है एक मोलस्का, जिसको हम मृदुकवची बोलते हैं, इसी को हम मोलस्का के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो octopas एक मृदुकवची जंतु है जिसे डेविल फिश के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, यह एक सेफेलोपोड मोलस्क है जिसमें आठ मुखीय भुजाएं पाई जाती हैं। ठीक है, आठ भुजाएं होती हैं। इसके सिर में मुख तथा दो बड़े नेत्र पाए जाते हैं। इसके सिर में होता है मुख और दो बड़े नेत्र। इसके अलावा इसकी भुजाओं पर दो पंक्तियों में चूसक भी पाए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे कि सबसे बड़ा अकशेरुकी कौन है। ठीक है, सबसे बड़ा अकशेरुकी हमें बताना है कि कौन है। Option A octopus, option B squid, option C coral और ऑप्शन डी जेलीफिश। तो इसका जो सही आंसर है वह है स्क्विड, यानी सबसे बड़ा जो अशेरुक अकशेरुकी है वह है स्क्विड।
आगे बढ़ेंगे कि सांप के जहरीली विषदंत होते हैं जो किसका रूपांतरित रूप है। ठीक है, कि सांप के जो जहरीली विषदंत हैं वह किसका रूपांतरित रूप है, यह हमें बताना है। ऑप्शन ए है चिबुकास्थि दंत के, ऑप्शन बी तालु दंत के, ऑप्शन सी स्वानीय दंत के और ऑप्शन डी जंभिका दंत के। तो इसका जो सही आंसर है वह है जंभिका दंत के, यानी सांप के जो जहरीले विष दंत होते हैं यह जंभिका दंत के रूपांतरित रूप होते हैं। आगे बढ़ेंगे कि चट्टान पर उगने वाले पादप क्या कहलाते हैं। ठीक है, तो ऐसे पादप जो कि चट्टान पर उग जाते हैं उन पादपों को क्या कहते हैं, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए अधिपादपीय, ऑप्शन बी लवणोद्भिद, ऑप्शन सी मरुद्भिद और ऑप्शन डी शैलोद्भिद। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है शैलोद्भिद, यानी कि चट्टान। चट्टान को हम एक और नाम से जानते हैं, चट्टान का नाम है शैल। ठीक है, तो शैल, जब चट्टान का नाम है शैल तो इसलिए इसको शैलोद्भिद कहा जाता है। ठीक है, तो ए से आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटाहारी पादप है। ठीक है, ऐसा कौन सा पादप है जो कि कीट आहारी यानी कीटों को खाता है, इसलिए कीट आहारी पादप हमें बताना है। ऑप्शन ए पैशन फ्लावर पादप, ऑप्शन बी घटपर्णी, ऑप्शन सी रात की रानी और option D flame of the forest. तो इसका जो सही आंसर है वह है घटपर्णी, यानी घटपर्णी एक ऐसा पादप है जो कि अपने भोजन के रूप में कीटों को खाता है। ठीक है, यह आपको याद रखना है, कीटों को यह खाता है। आगे बढ़ेंगे कि जो घटपर्णी पौधा है यह शिकार पकड़ने के लिए अपनी बनावट के कारण मांसभक्षी पौधे के रूप में जाना जाता है। ठीक है, इसमें इसको इसकी जो बनावट होती है एक इस घड़े के नुमा होती है, इसलिए इसको घटपर्णी बोला जाता है। और इसमें कोई भी अगर कीड़ा कीट है यहाँ बैठता है तो वह नीचे गिर जाता है और इसमें एक विषैला द्रव्य भरा जाता है जिसके कारण वह मर जाता है। तो घटपर्णी पौधे में फंसे कीट उसमें एकत्रित विषैले द्रव्य से मर जाते हैं। ठीक है, तो यह है घटपर्णी पौधा। आगे बढ़ेंगे कि पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होती है। ठीक है, हल्दी कौन से भाग से प्राप्त होती है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए जड़, ऑप्शन बी फल, ऑप्शन सी पुष्प और ऑप्शन डी तना। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है तना। ठीक है, जो पौधे जो हल्दी है वह हल्दी प्राप्त होती है पौधे के तने से।
आगे बढ़ेंगे कि पौधे के तने भाग से हल्दी प्राप्त की जाती है। हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा प्रकंद है, जो कि एक अंतःभौतिक रूपांतरित तने का प्रकार है। हल्दी का पौधा एक प्रकंदीय बहुवर्षीय शाकीय पौधा है, जिसका वानस्पतिक नाम कुरकुमा लांगा है। ठीक है, हल्दी का याद रखना है, वानस्पतिक नाम क्या है? कुरकुमा लांगा, तथा यह जिंजरबरेसी कुल के अंतर्गत आता है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।